subscribe करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागतम दोस्तों। वीडियो के थंबनेल को देखकर आप यह जान गए होंगे कि आज के इस वीडियो में हम ketoconazole shampoo के बारे में जानेंगे। इस ketoconazole shampoo में जो ketoconazole है ये एक antifungal medicine है जो फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। और यह शैम्पू किसी प्रकार का सामान्य शैम्पू नहीं है, ये एक मेडिसिनल शैम्पू है जिसका प्रयोग दवा के रूप में लिया जाता है। और यह ketoconazole shampoo एक परसेंट की स्ट्रेंथ में तथा दो परसेंट दो अलग अलग स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। साथ ही यह शैम्पू इसलिए हम सभी जानते हैं इसका प्रयोग सिर्फ सिर में के बालों को धोने के लिए ही लिया जाता है, लेकिन किन किन स्थितियों में लिया जाता है उसको हम जान लेते हैं। तो ketoconazole shampoo का प्रयोग बालों में जो dandruff होता है, जिसे हम हिंदी में रूसी कहते हैं, इसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। इस समय व्यक्ति के शरीर सिर पर एक सफ़ेद पपड़ी जम जाती है और ये पपड़ी को हम छोटे छोटे टुकड़ों के रूप में आंखों से देख सकते हैं। साथ ही जब ये बहुत ज़्यादा हो जाती है तो बालों में हाथ घुमाने पर या बालों को हिलाने पर यह कपड़ों पर गिर जाती है और नीचे आ जाती है। और इस dandruff को लंबे समय तक जब ठीक नहीं किया जाता है तो बालों में बहुत तेज़ खुजली चलना, बालों का गिरना, बालों का पतला हो जाना तथा बालों में जान बिल्कुल नहीं रहना, इस तरह की समस्याएं देखी गई है। तो इस dandruff को जड़ से खत्म करने के लिए यह ketoconazole shampoo का प्रयोग लिया जाता है। साथ ही एक और बीमारी है जिसका नाम है सेबोरिक डर्मेटाइटिस। यह dandruff से सिमिलर ही बीमारी है, इसमें भी सिर में सफ़ेद पपड़ी सी जम जाती, लेकिन सिर के अलावा भी सेबोरिक डर्मेटाइटिस में आपके मूंछ पर, दाढ़ी पर, अंडर आर्म में जहाँ पे बाल है या उसकी अलग स्किन पे भी सफ़ेद पपड़ी दिखाई देने लगती। तो वो सेबोरिक डर्मेटाइटिस में सिर के बालों का जो dandruff है या सफ़ेद जो पपड़ी है उसको हटाने के लिए, दाढ़ी तथा मूंछ की जो पपड़ी है उसको हटाने के लिए इस शैम्पू का प्रयोग लिया जाता है। हालांकि proper complete treatment seborrhoeic dermatitis में नहीं करता है, लेकिन काफ़ी हद तक डॉक्टर द्वारा इसका प्रयोग लिया जाता है। सामान्यतः यह देखा गया है कि इस ketoconazole shampoo के प्रयोग से dandruff जड़ से खत्म हो जाता है, लेकिन यदि इसके प्रयोग से dandruff खत्म नहीं हो तो dandruff को ठीक करने के लिए आपको पूरा ट्रीटमेंट लेना होता है। तो वो ट्रीटमेंट डॉक्टर द्वारा क्या दिया जाता है इसके लिए भी मैंने अलग से वीडियो बनाई। यदि आप dandruff को ठीक करने के लिए ट्रीटमेंट पूरी डिटेल में जानना चाहते हैं तो पर I card पर क्लिक करके dandruff का ट्रीटमेंट भी जान सकते हैं। दोस्तों अब आगे जान लेते हैं इस dandruff के शैम्पू को, ketoconazole shampoo को हम मेडिकल स्टोर पे क्या नाम से खरीद सकते हैं। तो जैसा कि एक परसेंट तथा दो परसेंट अलग अलग स्ट्रेंथ में आता है, तो सभी जो ब्रांड्स होती है दोनों स्ट्रेंथ के शैम्पू बनाती है। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि Ketocip shampoo, Nizoral shampoo, Danfreee shampoo तथा Ketomac shampoo. ये कुछ पॉपुलर इसकी ब्रांड है। इसके अलावा भी ब्रांड्स अवेलेबल है जो अपने एरिया के अकॉर्डिंग होती है, कोई भी आप खरीद सकते हैं, लेकिन उसका जो कंटेंट है वो ketoconazole ही रहना चाहिए। और एक और बात, इसके साथ में कई बार ketoconazole प्लस ZPTO भी दिया जाता है जो कुछ ब्रांड्स देती है, तो इस ZPTO से बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो, इसका भी कार्य dandruff को ठीक करने के लिए ही लिया जाता है। अगर यहाँ पे इसकी प्राइस की बात करें तो यह अलग अलग पैकेजिंग में अवेलेबल है। जो 110 ml की पैकिंग है जिसका ज़्यादातर प्रयोग लिया जाता है, तो इसकी एवरेज प्राइस मैं बता देता हूँ वह है दो सौ रुपये से लगाकर तीन सौ रुपये।
इस रेट में आपको लगभग सभी शैम्पू मिल जाते हैं, जो भी आपको सस्ते मिले, जो भी आसानी से मिले, उसे आप खरीद सकते हैं। अब बात आती है शैम्पू को किस तरह से लगाना चाहिए, जो इसका महत्वपूर्ण पार्ट है। अगर इसको सही तरीके से नहीं लगाएं और गलत तरीके से लगाएं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान कर सकता है। तो इस शैम्पू को लगाने के लिए सबसे पहले आप अपने बालों को गीला करें। गीले बालों को पर शैम्पू को जितना आपकी रिक्वायर्ड अमाउंट है उतना लगाएं और शैम्पू लगाने के बाद थोड़ी देर के लिए मसाज करें, जिससे कि उसमें जाग आ जाएंगे। जाग आने के बाद में, या जाग नहीं भी आए, अच्छी तरह से लग जाए, तो इस शैम्पू को 10 मिनट के लिए सिर पे लगा हुआ रहने दें। उसके बाद में इसको धो लें। ये तो इसको लगाने का तरीका ला। अब कितने दिन तक लगाते हैं जिससे कि अच्छा रिजल्ट मिल सके, तो इस शैम्पू को जिस व्यक्ति को थोड़ी बहुत dandruff की समस्या अभी शुरुआती स्टेज में ही है तो उसको हफ्ते में एक बार लगाने की सलाह दी जाती है। यदि किसी को थोड़ी बहुत ज़्यादा समस्या है, बालों में dandruff दिखने लग गया है, तो उस व्यक्ति को 3 दिन में एक बार लगाने की सलाह दी जाती है। और किसी को इतना ज़्यादा dandruff है जिसके उसके बाल भी उड़ने लग गए हैं, बहुत तेज़ खुजली चल रही है, एक पपड़ी सी दिखाई देने लग गई है, तो उसे शुरुआत में 5 दिन डेली एक बार यूज़ करने की सलाह दी जाती है और 5 दिनों के बाद में उसे 3 दिन के बाद एक दिन यूज़ करना होता है और उसे हफ्ते में एक बार यूज़ करना होता है। इस तरह से ग्रेजुअली धीरे धीरे बंद किया जाता है। इस तरह से इसके 3 तरीके थे यूज़ लेने के, जिस तरह से आपको आवश्यक हो उस तरीके से इसका प्रयोग ले सकते हैं। विशेष बात ध्यान रखें, जब भी आप इस शैम्पू को लगाएं उस समय ये शैम्पू का जो झाग है आंखों में तथा मुंह में नहीं जाए, आपको कुछ समस्या कर सकते हैं। इस शैम्पू का प्रयोग जब 8 से 10 बार कर लिया जाता है तो dandruff अच्छी तरह से निकल जाता है। इसी कारण से इसे 2 से 4 हफ्ते तक लगाना सफिशिएंट रहता है। और महिलाएं जब इस शैम्पू का प्रयोग करें तो एक थोड़ी सी बात ध्यान रखें, बालों में जो तेल है वो थोड़ी कम मात्रा में लगाए जिससे कि जल्दी dandruff ठीक हो जाए। अब जान लेते हैं इस शैम्पू के क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं। सामान्यतः इसके साइड इफेक्ट नहीं होते, लेकिन जिनको साइड इफेक्ट होते हैं उसमें सिर में इरिटेशन हो सकता है, खिंचाव हो सकता है, चुभन महसूस हो सकती है, जलन होने के साथ गर्म महसूस होना, ये कुछ समस्याएं उन्हें हो सकती है ये साइड इफेक्ट। और किसी किसी को सीवियर एलर्जी की रिएक्शन भी हो जाती है, जिस कारण से व्यक्ति के फोरहेड पर छोटे छोटी फुंसियां भी होने लग जाती है। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरा अनडिजायरेबल इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही शैम्पू का प्रयोग बंद करें और अपने डॉक्टर से मिले, जैसे कि उस समय आपको ट्रीटमेंट प्रॉपर दिया जा सके और dandruff के लिए कोई दूसरी दवा आपको देके dandruff को ठीक किया जा सके। तो दोस्तों एक पूरी जानकारी थी ketoconazole shampoo के बारे में, किस तरह से इसको लगाना है, इसका यूज किस किस बीमारी में होता है और क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जोर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और की भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को subscribe नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर जोर से subscribe कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं, जिससे कि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे सभी वीडियो मुफ्त में देख सकें। आप तो अपने दोस्त mohit dadhich के साथ देख रहे थे अपना YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.